इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कंप्यूटर में Bluetooth Earphone को कनेक्ट कैसे कर सकते हो और कनेक्ट करने के बाद उसमें प्ले कैसे कर सकते हो। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल concept technology में आपका स्वागत है। और वीडियो स्टार्ट करने से अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, यदि आप हमारा न्यू वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, आपको कंप्यूटर को ओपन कर देना है। तो मैंने कंप्यूटर को ओपन कर दिया है और ओपन करने के बाद आपको जो Bluetooth Earphone है वही आपको ऑन करके रखना है और आपको सबसे पहले स्टार्ट पे क्लिक करना है। और स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है सेटिंग में और सेटिंग में जाने के बाद आपको डिवाइस पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं डिवाइस पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद आपको जो ब्लूटूथ है वही आपको ऑन करना है। तो चलिए मैंने ब्लूटूथ ऑन कर दिया है और आपको ऐड ब्लूटूथ पे क्लिक करना है। और ऐड ब्लूटूथ पे क्लिक करने के बाद आपको जो ब्लूटूथ है तो उसमें आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद हमारा जो ब्लूटूथ ईयरफोन मैंने ऑन करके रखा है तो उसका जो नाम है वही हमारा पीसी में शो हो गया है। तो आपको इस तरह क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपका जो Bluetooth Earphone है वही आपका पीसी में कनेक्ट हो जाएगा। तो हमारा कनेक्ट हो गया है। तो चलिए मैं डन पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद आप स्क्रीन पे देख लीजिए कि हमारा जो Bluetooth Earphone है वही हमारा सही से पीसी में कनेक्ट हो गया है। तो फ्रेंड, आपको इस तरह कनेक्ट कर सकते हो। और कनेक्ट करने के बाद चलिए मैं म्यूजिक को प्ले करके आपको बता देता हूँ कि उसमें हमारा म्यूजिक प्ले हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो चलिए मैं म्यूजिक पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद आप स्क्रीन पे देख लीजिए कि उसमें हमारा जो म्यूजिक है वही हमारा सही से उसमें प्ले हो जाएगा। तो चलिए आप स्क्रीन पे देख लीजिए कि हमारा सही से प्ले हो रहा है। तो उसमें आपको जो वॉल्यूम है वही आपको ज़्यादा कम करना है तो उसमें आपको आसान तरीके कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड, हमारा जो Bluetooth Earphone है वही हमारा सही से जो हमने ओपन किया है, जो हमारा सही से प्ले हो रहा है, तो उसका जो प्रूफ है वही मैं आपको स्क्रीन पे बता देता हूँ कि हमारा सही से प्ले हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो चलो मैं सेटिंग पे क्लिक करता हूँ और सेटिंग पे क्लिक करने के बाद उसमें जो कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो आप स्क्रीन पे देख लीजिए कि हमारा जो सही से ओपन है, जो हमारा सही से प्ले है। तो चलिए मैं साउंड सेटिंग पे क्लिक करता हूँ और साउंड सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आप स्क्रीन पे देख लीजिए कि जो हमारा Bluetooth Earphone है वही हमारा सही से प्ले हो रहा है। तो आप स्क्रीन पे देख लीजिए। तो चलिए मैं दूसरा प्रूफ आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको साइड में जो साउंड कंट्रोल पैनल है तो उसमें आपको क्लिक करके पे देख सकते हो। तो चलिए मैंने साउंड कंट्रोल पे क्लिक कर दिया है। तो आप स्क्रीन पे देख लीजिए कि हमारा जो Bluetooth Earphone है वही हमारा सही से पीसी में प्ले हो गया है और उसमें जो म्यूजिक है वही हमारा प्ले हो गया है। तो आपको इस तरह जो Bluetooth Earphone है वही आपको पीसी में कनेक्ट कर सकते हो। तो चलिए मैं जो म्यूजिक है वही मैं स्टॉप कर देता हूँ और स्टॉप करने के बाद चले मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड मैंने जो म्यूजिक है वही मैंने स्टॉप कर दिया है। तो आप स्क्रीन पे देख लीजिए कि उसमें हमारा कोई अभी तक प्ले नहीं हो रहा है क्योंकि मैंने म्यूजिक है वही मैंने कट कर दिया है, जो मैंने ऑफ कर दिया है। तो चलिए मैं फिर से म्यूजिक है वही मैं प्ले करता हूँ और प्ले करने के बाद उसमें हमारा जो वॉल्यूम है वही हमारा प्ले हो जाएगा। तो उसमें जो म्यूजिक है वही मैंने कंप्यूटर में प्ले कर दिया है और हमारा जो ब्लूटूथ ईयरफोन है वही हमारा प्ले हो जाएगा। तो आप स्क्रीन पे देख लीजिए कि हमारा जो ब्लूटूथ ईयरफोन है वही हमारा प्ले हो गया है और उसमें जो वॉल्यूम है तो उसका वॉल्यूम भी आ रहा है। तो आपको वॉल्यूम को ज़्यादा कम करना है तो उसमें आपको सेटिंग में जाके कर सकते हो। तो मैंने लाइव प्रूफ आपको बता दिया है कि हमारा जो ईयरफोन है, जो ब्लूटूथ ईयरफोन है वही हमारा सही से प्ले हो गए है। तो फ्रेंड आपको इस तरह कंप्यूटर में जो विंडोज़ सेवन या टेन में तो इस तरह आपको जो ब्लूटूथ ईयरफोन है वही आपको कनेक्ट करना है तो वही आपको आसान तरीके कनेक्ट कर सकते हो और आपको डिसकनेक्ट करना है तो उसमें डिसकनेक्ट भी कर सकते हो। तो हमारा सही से जो पीसी में जो ब्लूटूथ ईयरफोन हमने कनेक्ट किया है वही हमारा सही से प्ले हो गया है। तो चलिए म्यूजिक को ऑफ करता हूँ और म्यूजिक ऑफ करने के बाद चलिए मैंने जो ब्लूटूथ से कनेक्ट किया है वही हमें डिसकनेक्ट करना है। तो आपको ब्लूटूथ है तो ब्लूटूथ आपको ऑन कर देना है। तो चलिए मैं ब्लूटूथ का आइकॉन है तो इस आइकॉन पे क्लिक करके मैं शो ब्लूटूथ पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद उसमें हमने जो कनेक्ट किया है वही हमें डिसकनेक्ट करना है। तो आपको इस तरह क्लिक करके डिसकनेक्ट पे कर सकते हो। तो चलिए मैंने डिसकनेक्ट पे कर दिया है और जो ब्लूटूथ है जो ऑन है वही आपको ऑफ करना है तो आपको ऑफ पे कर सकते हो। तो चलिए मैंने ऑफ पे क्लिक कर दिया है और क्लिक करने के बाद हमारा जो ब्लूटूथ ईयरफोन है वही हमारा डिसकनेक्ट हो गया है। तो फ्रेंड आपको इस तरह कंप्यूटर में ब्लूटूथ ईयरफोन को कनेक्ट करना है और म्यूजिक को प्ले करना है तो इस तरह आपको आसान तरीके कर सकते हो। तो फ्रेंड मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल पे नए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.